दोस्तों एका फिर से स्वागत है आपका हमारी परीटियो में क्या आपने कभी सोच है कि सिर्फ 5 सेकंड लिए अगर ऑक्सीजन हमारी प्रत्वी से पूरी तरीके से गायब हो जाए तो क्या होगा दोस्तों अक्सर हमें कहा जाता है कि पेड़ पौधे लगाओ अक्सीजन बहुत सरूरी है मैं यकीन से कहा रहा हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपको अक्सीजन की असली एहमियत पता चले की और आप मेंसे जातर लोग ये बाद सोच रहे होंगे कि 5 सेकंड में तो क्या होगा सास रोक लेंगे पांस सेकंड भई कौन सी बड़ी बात है है ना दोस्तों हम आपको बता दे पलक जपकते ही ताज महल स्टैचू अफ यूनिटी कुदू मिनार समेथ दुनिया की एक एक इमारत चकना चूर हो जाएगी ऐसा इसलिए होगा क्योंकि लग बग हर इमारत कंक्रीट से बनती है और कंक्रीट के कड़ों यानि पार्टिकल्स को इकठा ऑक्सीजन ही रखता है बिना ऑक्सीजन के कंक्रीट सिर्फ धूल है इन पांस सेकंड में ही आपकी चमड़ी एकदम चल जाएगी दरसर सूरे की किरोडों के साथ बहुत डेंजरिस अल्टर वालेंट रेस भी आती है जो हमारी चमड़ी के बहुत खातक है ओजोन लेयर ही इन अल्टर वालेंट रेस को हमारी चमड़ी को चलाने से रोकता है ओजोन लेयर ऑक्सीजन की मॉलिक्यूल से ही बनती है अगर ओजोन लेयर नहीं होगी तो हम पापड की तरहां सिख जाएंगे यकीन मानिये इन 5 सेकंट में हमारे कान के परदे फट जाएंगे अक्सीजन कोने का मतलब हमारे आज पास के एर प्रिशर का 21% कम होना है हवा के दबाव में अचानक से बतलाव होगा जो हमारा कान एड़प नहीं कर पाएगा जिसके वज़ा से हम हमेशा के लिए सुनने की क्शमता को खो देंगे इनी 5 सेकंट में धरती की सरफेस या नी सता तूट कर चकना चूर हो जाएगी आपके पैरों के नीचे जो जमीन है वो तूटना चालू हो जाएगी और वो तब तक तूटेगी जब तक सब कुछ खत ना हो जाएगी और आप धरती में समा जाएगे ऐसा इसलिए होगा क्योंकि प्रत्वी की जो सता है वो 45% आक्सीजन से बनी है जी हाँ 45% और अक्सीजन ही इसके पार्टिकल्स को जोड कर रगता है अक्सीजन के गायब हो जाने से ये जोड छूट जाएगा और पैरों के तले जमीन ठिसक जाएगी और इन्ही 5 सिगंड्स में सारी नॉन इलेक्रिक गाड़िया बंद हो जाएगी और सारे हवाई जहास, हेलिकॉप्टर्स, जमीन पर आगे रहेंगे आपको पता है आग जलने के लिए उक्सीजन जरूरी है और इंजन जलने के लिए कंबर्शन प्रॉसस का होना बहुत जरूरी है इस वेरी वेरी इंपॉटन्ट अक्सीजन ना होने पर कंबर्शन नहीं होगा और सारे इंजन बंद हो जाएंगे इन पांस सेगेंट्स में ओशन जैसे सभी जलसन साधन गैस में बदर जाएंगे क्योंकि पानी जो होता वो दो एलिमेंट से बना होता है हाइड्रोजन और अक्सीजन और जब उक्सीजन मौझूद नहीं होगा तो केवल बचेगा हाइड्रोजन और हाइड्रोजन सबसे हलकी कैस है तो ये जल्द ही प्रत्वी से निकल कर स्पेस में चला जाएगा दिन में भी पूरी दुनिया में अंधेरा चाजाएगा ऐसा इसलिए होगा क्योंकि अक्सीजन सूरी की किर्णों को प्हलाने में मदद करती है और अगर अक्सीजन नहीं होगी तो रोशनी नहीं प्हलेगी और पूरी दुनिया में अंधेरा चाजाएगा आप सोचने होगे पांस सेकंड्स के बाद क्या होगा तो दोस्तों पांस सेकंड्स के बाद जो होगा उसको देखने के लिए आप जिन्दा नहीं पच सकते ऐसा इसलिए होगा क्योंकि आपका शरीर सतर प्तिशत पानी से बना होता है और जैसा कि आपको पताए अक्सीजन के बिना पानी असंभव है तो हमारे सारे सेल्स विस्फोर्ट हो जाएंगे सोचिए सिर्फ पांस सिकंड्स अक्सीजन ना होने पर इस दुनिया का क्या होगा अब समझाया होगा कि अक्सीजन की क्या वैलियू है दोस्तो हमारे वीडियो आपको कैसे लगे प्लीज कॉमन्ट करके जरूर बताईएगा और साथ में इसे और लोगे साथ शेयर कीजिएगा जिससे उन्हें अक्सीजन की वैलियू पताचा सके